इस एक्ट के अकवरडिंग आपको ये सजा होगी या फिर फाइन होगा या फिर जो भी है उस लौ के अकवरडिंग आपने ये काम किया है मतलब आपने क्या चीज कई की और उस लौ के अंतरगत आप बैठते हों कि नहीं वो जो की वो उसमें सब लिखित रूप में है तो आईटी में पहला आक्ट आया ये 2000 में और अमेंडमेंट मतलब किसी भी लौ में सुधार या फिर किसी नई चीज का एडिशन करना एड करना क पर कोई नहीं लौ लाना और उसमें कुछ कंसेप्ट डेफिनेशन नई से लिखे जाना तो जो आईटी ऐक्ट 2000 में पहली बार बना उसमें पहला आमेंडमेंट हुआ ये 2008 में तो जो आईटी आट आया तो उसमें जो कमिया थी जैसे साइबर कैफे की डेफिनेशन नहीं थ किया जाता है तो यह सारा जो किया जाता है उसके लिए साइबर काफे की डेफिनिशन नहीं नहीं थी किया गया 2008 में तो उसमें सारी डेफिनिशन इंसर्ट की गया तो पहले वी हाव टू लर्न हाव लौ में लौ कैसे बनता है तो आपको अल्ड़ी सबको पता है कि सपोस्पोज वी टेक एन एक्जांपल आप महाराष्ट्रा अगर महाराष्ट्रा में ले तो देरा स्टेट यहाँ पे लिए उढी Assamelesseless गी होता है है कि जहाँ पे शे लेवल लौता हैं दूश्रा होता हुटा सेंट्र लेवल लौ जो पुरेओडेश के लिए हुटा है अगर स्टेट के लिए लोग कोई लोग आपको बनाना है तो वहाँ पे विदान सभा है विदान सपरिशद है दोनों के जो MLS होते हैं हम उनको आमदार बोलते हैं उन में से किसी भी एक रिप्रेजेंटिटिव किसी भी असेंबली का दूनों में से वो अगर कोई बिल लाता है लोग को बिल भी कह सकते हैं वो कोई बिल लाता है और पर्टिकुलर असेंबली वो पारीत होता है पास होता है विद मेजॉनिटी बहुमत से अगर वो पास होता है तो दूसरी असेंबली में जाएगा अगर विदान जाए और वहाँ पर वो लॉव पास होने के बाद दोनों असेंबली में वो राज्यपाल के बाद जाता है राज्यपाल उस पर साइन करेगा और तो अगर संकर भूश्र्ण हम बनेगा वह स्टेट का कानू अब वह सबको फॉलो कर रहे है उसथरा से वह स्टेट लेवल अगर सेंटर लेवल लॉव अगर बनता है तो सेंटर में भी दोह हॉसες है से में लकसषी ने लौवार और बूसरा है राज्यपाल किसि ने लाया लू तो नहले कि